Hello guys, welcome back to the channel. और आज की इस वीडियो में हम जो है हमारी computer system security की यूनिट थर्ड का नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे, जिसका नाम है browser isolation. तो browser isolation से रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स हैं, डेफिनेशंस हैं या जो भी कॉन्सेप्ट्स हो सकते हैं with the help of diagram आज हम समझेंगे। So let's start with the definition कि browser isolation बेसिकली होता क्या है, what is browser isolation. तो सबसे पहले तो browser isolation जो है एक टेक्नोलॉजी है। टेक्नोलॉजी क्या होती है जो किसी भी चीज़ को प्री डिफाइंड कर देती है कि इसका जो प्रोसेस है इसी तरीके से वर्क करेगा। So browser isolation is a technology that keeps browsing activity secure. तो browser isolation की जो टेक्नोलॉजी है वो हमारी ब्राउजिंग एक्टिविटी को सिक्योर कर देती है। अब ब्राउजिंग एक्टिविटी क्या होती है? ब्राउजिंग एक्टिविटी होती है जो भी हम इंटरनेट पे सर्च करते हैं वाया browser, तो उस एक्टिविटी को जो भी चीज़ हम सर्च कर रहे हैं, जो भी चीज़ हम सर्च कर रहे हैं over the internet with the help of browser, उस चीज़ को हम बोलते हैं browser एक्टिविटी। browser किस टाइप के हो सकते हैं? browser हमारे मल्टीपल टाइप्स के होते हैं। इनके कुछ एग्जांपल जैसे कि Google, Safari, Microsoft Edge, Brave browser. तो इस तरीके से बहुत सारे browser के एग्जांपल्स या फिर ब्राउजर्स जो है वो आप लोग यूज करते हैं। तो browser isolation के अंदर क्या होता है कि browser isolation एक टेक्नोलॉजी है जो कि ब्राउजिंग एक्टिविटी को सिक्योर बनाती है। अब सिक्योर किस तरीके से बनाएगी? ये क्या करती है, जो भी हमारे प्रोसेस होते हैं वेब पेजेस को लोड करने के, सपोज मैं कोई भी चीज सर्च करता हूँ, सपोज मैं मेरे Tech Master Edu नाम की वेबसाइट है, मैं उसको गूगल पे सर्च करता हूँ या क्रोम पे सर्च करता हूँ या किसी भी web browser में सर्च करता हूँ, तो वो जो मेरा वेब पेज है, वो जो मेरी वेबसाइट है, उसको जो है मेरे सिस्टम के browser पे लोड होने के लिए कुछ प्रोसेसिंग करनी पड़ती है जो कि जो कि क्लाउड से कनेक्टेड होती है। तो उस टाइम पे जो है जो भी मेरे को मेरे वेब पेजेस डिस्प्ले हो रहे हैं उस टाइम पे जो है browser isolation की टेक्नोलॉजी वर्क करती है और वहां पे जो है मेरी डिवाइस की सिक्योरिटी को मेंटेन रखती है। अब मेरी डिवाइस की सिक्योरिटी कैसे मेंटेन होगी? अगर मैं किसी वेबसाइट को सर्व कर रहा हूँ तो मेरी वेबसाइट को देख रहा हूँ, तो कभी कभार क्या होता है कुछ ऐसी वेबसाइट्स होती हैं जो कि हमारी सिक्योर्ड नहीं होती। अब इसका एक अच्छा एग्जाम्पल है जो कि हम इसी यूनिट के अंदर या फिर इन्हीं सेशंस के अंदर हम आने वाले वीडियोस में डिस्कस करेंगे, जिसके अंदर आता है हमारा H T T P hyper text transfer protocol और H T T P S hyper text transfer protocol secured. इन दोनों का जो डिफरेंस है वो यही है कि एच टी टी पी की जो भी वेबसाइट होगी वो हमारी सिक्योर्ड नहीं होती है, इंस्टेड H T T P S की जितनी भी वेबसाइट होगी वो हमारी सिक्योर्ड लेयर में होती है, ताकि उनके अंदर से जो है कोई भी अटैक पॉसिबल ना हो। अब browser isolation बेसिकली करता क्या है, अभी मैंने आपको बताया कि जो भी आपके वेब पेजेस आपको डिस्प्ले हो रहे हैं उसमें सिक्योरिटी मेंटेन करता है। सिक्योरिटी मेंटेन करते वक्त वो क्या करेगा, जो भी हमारे मैलिशियस वेब पेज होते हैं जिनके अंदर कुछ मैलिशियस कोड या फिर वायरस इंसर्ट होते हैं वेबसाइट के अंदर, तो अगर हम उन वेबसाइट्स को रन करते हैं, उन वेबसाइट्स में किसी बटन को क्लिक करते हैं, तो वहां से जो है हमारे सिस्टम के अंदर वायरस आ सकता है। तो हमें क्या करना है, वैसे वेब पेजेस को सर्फ नहीं करना है, बट एज ए यूज़र मुझे नहीं पता होता कि कौन सी वेबसाइट सिक्योर है या कौन सी वेबसाइट सिक्योर नहीं है। तो इस वजह से जो है browser isolation का कॉन्सेप्ट आता है। browser isolation की जो टेक्नोलॉजी होती है वो हमारे browser के अंदर प्री बिल्ट होती है, प्री डिफाइंड होती है, जिसके अंदर जो है हमारा browser ऑटोमेटिकली हमें एक पॉपअप मैसेज या फिर सिक्योरिटी अलर्ट दे देता है that this website is not secured. तो इस तरीके से जो भी हमारे मैलवेयर इन्फेक्शंस होते हैं या फिर जितने भी टाइप के साइबर अटैक्स पॉसिबल हो सकते हैं over the website, over the internet through browser, उन सभी को जो है हम सिक्योर कर लेते हैं। और हमारे जो यूज़र के डिवाइसेस हैं या फिर जो इंटरनल नेटवर्क्स हैं जो कि हम वेब browser पे यूज़ कर रहे हैं, तो browser isolation की जो टेक्नोलॉजी है वो उन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए जो है हमारी ब्राउजिंग एक्टिविटी को सिक्योर बनाती है और इसकी हेल्प से जो है हम किसी भी अननोन या फिर अनसिक्योर्ड वेबसाइट पर विजिट नहीं कर सकते। इसको एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं जो कि बहुत ही अच्छा मैंने आपके लिए यहाँ पर डिज़ाइन किया है। आप ये एंड पॉइंट या फिर ये जो यूज़र है ये समझ लीजिए कि आप हैं जो कि क्या कर रहे हैं, किसी भी वेबसाइट को सर्व करने की कोशिश कर रहे हैं। तो सपोज़ अभी इस ए नाम का ये यहाँ पे यूज़र है, इस ए नाम के यूज़र ने क्या किया, यहाँ पे ये किसी वेबसाइट को सर्व करना चाह रहा है, किसी वेबसाइट को देखना चाह रहा है। तो इसने रिक्वेस्ट जनरेट की, रिक्वेस्ट हमारी जाएगी क्लाउड सर्वर के पास। अब जैसे ही वो रिक्वेस्ट जाएगी क्लाउड सर्वर के पास, अब क्लाउड सर्वर जो है इस चीज़ को डिटेक्ट करेगा कि क्या वो वेबसाइट सेफ है। अगर तो वो वेबसाइट सेफ है तो हमारी वेबसाइट की जो रेंडरिंग प्रोसेस है वो यहाँ पे चालू हो जाएगा और उसके बाद जो भी हमारे वेबसाइट्स के कोड होते हैं वो यहाँ से हमें रिटर्न होना स्टार्ट हो जाएंगे और जिसकी हेल्प से जो है हम ईजिली उस वेबसाइट को देख सकते हैं। बट इन केस अगर वो वेबसाइट सिक्योर नहीं है तो ये वाला जो हमारा प्रोसेस है वेबसाइट और कोड रेंडरिंग का, ये वाला प्रोसेस हमारा वर्क नहीं करेगा। इंस्टेड जो हमारी वेबसाइट है, जो हमारा क्लाउड सर्वर है, वो क्या करेगा, क्लाउड ब्राउजर्स के पास इसका नोटिफिकेशन भेज देगा और वहाँ से वो चीज़ चेक होगी कि क्या हमारी वेबसाइट सिक्योर है या नहीं है। अगर वो प्रोसेस इधर की साइड आता है, क्लाउड ब्राउजर्स की साइड आता है, जहाँ पे आप क्रॉस का साइन देख पा रहे होंगे, तो इसका मतलब है कि आपकी वेबसाइट सिक्योर नहीं है। और browser isolation की टेक्नोलॉजी क्या करेगी, आपके जो भी अनट्रस्टेड या फिर मलिशियस प्ले लोड्स होंगे जो कि एंड पॉइंट क्रिएट करते हैं यूज़र के लिए ताकि आप वेबसाइट देख सकें, उन सभी चीज़ों को वो क्या कर देगी, ब्लॉक कर देगी और आप उस वेबसाइट्स को विजिट नहीं कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये जो browser isolation की टेक्नोलॉजी है ये रिमोटली वर्क करती है जब कोई भी यूज़र किसी भी वेबसाइट को सर्व करना चाहता है तो। Thank you.